हे गाइस, कैसे हो आप सब लोग? जी हाँ, आपने थंबनेल में सही पढ़ा है। New Zealand में 89 ऐसी जॉब्स है, अगर वो जॉब आपके पास है तो आपकी रेजिडेंसी के चांसेस 99% हो जाते हैं। तो इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि अगर इस वीडियो के एंड में मैंने एक बोनस टिप भी आप लोगों के लिए रखी है तो इस वीडियो को पूरा देखना, स्किप करने की ट्राई मत करना, क्योंकि जो मेन पॉइंट होता है, कभी कभार ऐसा होता है कि आपने स्किप कर दिया बट जो मेन पॉइंट होता है वो आप मिस कर जाते हो। बट आपकी मर्जी, आप चाहो तो आप कर भी सकते हो। बट इस वीडियो के एंड में मैं आपको एक बोनस टिप देने वाला हूं, तो उसके लिए प्लीज रुके रहना। अब आपको करना यह है कि इमिग्रेशन की वेबसाइट पर जाना है, जिसकी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और इंडिया में आप जो भी जॉब कर रहे हो या फिर जो भी आपका qualifications है उसको इस ये वाली जो लिस्ट है 89 जॉब्स का उसके साथ मैच करना है। अगर उसमें से कोई भी जॉब आपको मैच होती है तो फिर आपको बल्ले बल्ले करना है, because आपका PR तो पक्का होने वाला है। तो सबसे पहले चलते हैं मेरी लैपटॉप की स्क्रीन पर और मैं आपको दिखाता हूं कि कौन-कौन सी जॉब है और उस जॉब के रिगार्डिंग आपको क्या करना है, क्योंकि उसके अंदर भी दो डिवीजन है, Tier 1 एंड Tier 2। तो Tier 1 में क्या होता है कि अगर आपकी जॉब जो है वो Tier 1 में आती है तो आप डायरेक्टली रेजिडेंसी डाल सकते हो, डायरेक्टली PR ले सकते हो। बट अगर आप Tier 2 में आते हो तो Tier 2 में थोड़ा सा डिफरेंट ये है कि आपको 2 साल तक वेट करना पड़ेगा, 2 साल तक उस जॉब को करना पड़ेगा, उसके बाद जाके आप रेजिडेंसी डाल सकते हो, जिसे बोलते हैं Work to Residence, यानी कि 2 साल का वर्क किया उसके बाद आपको रेजिडेंसी मिलेगी। Let's go to my laptop and have a look. तो देखिए यहाँ पर हम लोग आ चुके हैं इमिग्रेशन की साइट पर। तो अगर आपको ये वाला जो Green List है ना वो सर्च करना है तो आपको डायरेक्टली क्या करना है, गूगल में जाना है और Green List NZ ऐसा लिखना है। तो सबसे पहले जो इमिग्रेशन की साइट है यहाँ पर ऑलरेडी वो आ ही जाएगा, उसके ऊपर क्लिक किया और ये ओपन हो गया। तो ये जो चीज़ें है ना उसको मैं अभी बंद कर देता हूँ। अभी नेक्स्ट अब चलते हैं Green List की तरफ। तो यहाँ पर आप देखिए टोटल 89, 89 जॉब अवेलेबल है, जिसमें से आपको आपकी जो जॉब है वो सर्च करनी है। तो इंडिया से मैंने लैब टेक्नीशियन का कोर्स किया है, तो मैं लैब टेक्नीशियन हूँ, तो हम लोग यहाँ पे जाके सर्च करते हैं कि लैब टेक्नीशियन की जॉब इस लिस्ट में है या नहीं है। तो सबसे पहले मैं लिखूंगा यहाँ पर लेबोरेटरी टेक्नीशियन। तो ओके, यहाँ पे आ गया है मेरा लेबोरेटरी टेक्नीशियन का कोर्स। तो यानी कि मेरी जो जॉब है वो इस लिस्ट में है, तो मेरे चांसेस जो है PR के वो बढ़ जाते हैं। हालांकि मैं ऑलरेडी PR हूँ, मेरी रेजिडेंसी आ चुकी है, बट ये तो मैं सिर्फ आपको दिखाने के लिए कर रहा हूँ। ओके, तो यहाँ पर हम, यहाँ पे आप देख पा रहे हो कि जो ये वाली जो जॉब है वो Tier 2 में आती है। Tier 2 जो है, Tier 2 जो यहाँ पे लिखा है उसका मतलब ये हुआ कि मुझे 2 साल तक ये जॉब करनी पड़ेगी, उसके बाद जाके मुझे PR मिलेंगे, जैसे मैंने पहले आपको बताया। तो ये यहाँ पे ऑलरेडी लिखा है Tier 2 Work to Residence, तो Work to Residence यहाँ पे आपको एक करनी पड़ेगी। डिटेल में जाएंगे तो यहाँ पे लिखा है कि आपकी इंडस्ट्री जो है वो है health and social service. Pathway to residence है जो वो है if you are working in this role and are eligible you can apply for residency after two years working. तो यहाँ पर उन लोगों ने स्ट्रेट फॉरवर्ड लिख दिया है कि अगर आप दो साल तक यही जॉब करते हो तो आपके रेजिडेंसी के चांसेस है वो ओपन हो जाते हैं, आप एलिजिबल हो जाते हो और आप रेजिडेंसी उसके बाद फाइल कर सकते हो। बट यहाँ पर एक चीज और लिखी है, वो है कि आपको सितंबर 2023 के बाद ही अप्लाई करना पड़ेगा। बट वो फेयर इनफ है कि दो साल वेट करोगे तब तक तो ये टाइम भी आ जाएगा। So nothing is wrong with that. But यहाँ पर देखिए आप qualification, registration और experience रिक्वायर्ड। तो कई जॉब ऐसी होती है उसमें अलग qualification चाहिए होता है, उसका अलग registration करना पड़ता है। जैसे कि नर्सिंग की जॉब है तो उसमें आपको registration करवाना पड़ता है, डॉक्टर की जॉब है तो registration करवाना पड़ता है, जैसे ही लैब टेक्नीशियन की जॉब है तो उसमें registration करवाना पड़ता है। तो इसमें यहाँ पे लिखा भी है कि you will need to get NZ registration with Medical Science Council of New Zealand. तो that's okay, वो तो हम लोग करवा लेंगे, कोई बड़ी बात नहीं है। तो इस तरह से होता है। अब अब हम लोग बात करते हैं Tier 1 की। तो Tier 1 में क्या होता है कि अगर मैं लेबोरेटरी साइंटिस्ट हूँ तो ये ये जो जॉब है वो पड़ती है Tier 1 में। और Tier 1 में फायदा आपको ये होता है कि आपको जैसे ही ऑफर लेटर मिल जाता है, जॉब ऑफर लेटर, उसके बाद डायरेक्टली आप रेजिडेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हो। तो इसमें डिफरेंस सिर्फ यही है कि आपको दो साल तक वेट नहीं करनी पड़ेगी। Tier 1 में अगर आपकी जॉब आती है तो दो साल की वेट नहीं करनी पड़ेगी, डायरेक्टली आप वीजा के लिए अप्लाई कर सकते हो, जो कि बहुत ही अच्छी चीज मुझे लगी है यहाँ पर। और उसके लिए भी आपको फिर से NZ registration with medical science, तो जो भी काउंसिल है उसमें registration करवाना पड़ेगा, क्योंकि ये सभी जॉब्स जो होती है ना उसमें registration चाहिए, क्योंकि ये बहुत ही रिस्की जॉब होती है। अगर आपने कुछ भी गलती कर दी तो आपका जो registration है वो कैंसिल कर दिया जाएगा, उसके बाद आप कभी भी जॉब नहीं कर सकते हो। तो अभी आपको क्या करना है कि आपकी जो भी जॉब है उस जॉब को इसमें सर्च करना है। अगर इसमें आपका हो जाता है तो इसके रिगार्डिंग कोई भी कोर्स लेके आप यहाँ पे आ जाओ, उसके बाद रेजिडेंसी तो आपको ऐसे ही मिल जाने वाली है। अभी हम लोग बात करते हैं कि how to find a job. तो डायरेक्टली तो आप ऐसे सर्च कर ही सकते हो, बट अगर आपको इसमें जो फिल्टर्स दिए हैं उसका यूज़ करना है तो सबसे पहले यहाँ से आपकी इंडस्ट्री सर्च करनी है। आप एग्रीकल्चर में काम करते हो, कंस्ट्रक्शन में काम करते हो या इंजीनियरिंग में काम करते हो, मैं काम करता हूँ हेल्थ सर्विसेज में, तो मैं यहाँ पे ये सर्च करूँगा। ANZSCO नंबर जो है ना उसमें आपको जाने की जरूरत नहीं है, वो बहुत ही हार्ड चीज़ है, वो मुझे एक्सप्लेन करना पड़ेगा आपको, उसके लिए पूरा बड़ा सा वीडियो बनेगा, तो उसके लिए हम लोग बाद में बात करेंगे। यहाँ पर हम लोग रोल की बात कर लेते हैं कि कौन सा रोल है जो आपकी जॉब जॉब है वो कौन सी है, इसमें से कोई भी आपको सिलेक्ट कर लेना है। तो मैं सर्च कर सिलेक्ट करता हूँ लेबोरेटरी टेक्नोलॉजिस्ट, और ये मैंने सर्च किया तो यहाँ पे आ गया कि हाँ भाई मेरी जॉब जो है वो Tier 2 में आती है, तो मैं दो साल ये जॉब करने के बाद रेजिडेंसी अप्लाई कर सकता हूँ। दोस्तों अभी टाइम हो गया है बोनस टिप का। बोनस टिप आपके लिए ये है कि अगर आपको कुछ भी दिक्कत होती है, कुछ भी क्वेश्चन है, तो आप मेरे Instagram पर मुझे मैसेज कर सकते हो अगर कुछ प्राइवेट हुआ तो। बट अगर दूसरा कोई क्वेश्चन है तो मुझे कमेंट में आप बता सकते हो, मैं उसका रिप्लाई करता हूँ, आप सबको पता है। और फिर भी कुछ बहुत बड़ा प्रॉब्लम हुआ तो आप मुझे Instagram पर फ़ोन भी कर सकते हो। और आप सबको पता भी है कि मैं सबके साथ बात भी करना हूँ, तो अगर कुछ भी क्वेश्चन हुआ तो call me on Instagram and I will see you in the next video. Thank you, bye bye.